नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। झारखंड में भारत बंद का मिला जुला असर। नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के आह्वान पर भारत बंद का झारखंड में मिला जुला असर देखने को मिला है। बता दें, बंद के समर्थन में झारखंड के कई जिलों में प्रदर्शन हुआ। झामुमो, कांग्रेस, राजद और वाम दल समेत कई संगठनों के कार्यकर्ताओं ने सड़क पर उतरकर कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग की। इस बीच धनबाद में भाकपा माले समर्थकों ने पहाड़ी गोड्डा के पास सिंदरी धनबाद पैसेंजर ट्रेन को रोक दिया। वहीं बोकारो में बरहड़वा स्थित जीटी रोड के पास चौक को बंद समर्थकों ने जाम लगा दिया। धनबाद के साहिबगंज में स्टेशन चौक पर रेलवे फाटक को भी बंद कर सड़क यातायात ठप कर दिया गया। वहीं पाकुड़ में भारत बंद के समर्थन में कांग्रेस, झामुमो, राजद सहित विपक्ष के कार्यकर्ताओं ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया। आदिवासी संगठनों का हेमंत सोरेन को 15 नवंबर तक का अल्टीमेटम। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सरकार द्वारा स्थानीयता को बढ़ावा देने वाले बयान के बाद अब आदिवासी मूलवासी संगठनों ने प्रदेश सरकार पर स्थानीय नियोजन नीति लाने का दबाव बढ़ा दिया है। बता दें, झारखंड के करीब 35 छोटे बड़े संगठनों ने इसको लेकर हेमंत सरकार को 15 नवंबर तक का अल्टीमेटम दिया है। इन संगठनों ने चेतावनी दी है कि यदि इस तिथि तक मौजूदा सरकार ने कोई घोषणा नहीं करती है तो बड़ा आंदोलन किया जाएगा। बता दें कि 15 नवंबर को झारखंड का स्थापना दिवस भी है। सहायक पुलिसकर्मी मोराबादी पहुंचे। राज्य के 12 जिलों में संविदा पर बहाल हुए 2500 सहायक पुलिसकर्मी को काफ़ी प्रयास के बाद भी रांची पुलिस मोराबादी पहुंचने से नहीं रोक पाई। बता दें, राजधानी पहुंचने वाले पथ पर बैरिकेडिंग कर देर रात से ही काफ़ी संख्या में पुलिस बल के जवानों की तैनाती की गई थी, लेकिन इसके बाद भी सहायक पुलिस कर्मियों को रोकने में रांची पुलिस पूरी तरह विफल साबित हुई। बता दें, एसएसपी और सिटी एसपी समेत पूरा पुलिस महकमा सहायक पुलिसकर्मियों को मोराबादी पहुंचने से रोकने के लिए रात भर रणनीति बनाते रहे। संविदा पर बहाल सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों को लेकर मोराबादी पहुंच चुके हैं। वे अनिश्चितकालीन धरना पर बैठ गए हैं। नगर निगम बोर्ड की बैठक में हंगामा। नगर निगम बोर्ड की बैठक सोमवार को हंगामे की भेंट चढ़ गई। बता दें, यह ग्यारह बजे ही शुरू होनी थी, लेकिन काफ़ी देर से शुरू हुई। हंगामे के बाद अधिकारी बैठक से चले गए। बता दें, मेयर समेत वार्ड पार्षद नगर निगम के गेट पर धरने पर बैठ गए। वे नारे लगा रहे हैं कि नगर निगम के अधिकारियों की मनमानी नहीं चलेगी। वार्ड पार्षद नगर आयुक्त के टेबल तक आ गए। सबका कहना है कि नगर आयुक्त बैठक शुरू कराए, अधिकारियों को बुलाए, लेकिन अधिकारी आने के लिए तैयार नहीं हैं।
एक अक्टूबर से खाद्य सामग्री बेचना है तो रसीद पर दर्ज कराना होगा लाइसेंस नंबर। अक्टूबर महीने से रेस्टोरेंट, मिठाई की दुकानों सहित अन्य प्रतिष्ठानों से जनरेट होने वाले बिल पर एफएसएसआई नंबर लिखना अनिवार्य होगा। ऐसा नहीं करने वालों पर नियम संगत कार्रवाई होगी। बता दें, ऐसा नहीं करने वाले पर कार्रवाई होगी, ऐसा आदेश एफएसएसआई का है। अक्टूबर माह से इस नई व्यवस्था को लागू कर दिया जाएगा। बिहार व यूपी की तर्ज पर झारखंड एटीएस को भी मिलेगी शक्ति। बिहार और यूपी एटीएस की तर्ज पर झारखंड में एटीएस को शक्ति दी जाएगी ताकि बेरोक टेक व पूरे प्रदेश में अपराधियों पर शिकंजा कस सके। इसके लिए पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार को प्रस्ताव भेजा है। बता दें, पहले से ही आतंकी गतिविधियों में शामिल लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने का अधिकार एटीएस को मिला हुआ है। प्रस्ताव के तहत एटीएस राज्य के माफिया गैंग के खिलाफ सटीक सूचना के तहत कार्रवाई करेगा। वहीं गैंग के अपराधियों के खिलाफ एटीएस खुद और जिला पुलिस के साथ मिलकर एक्शन लेगा। जीतराम मुंडा हत्याकांड में शूटर समेत तीन गिरफ्तार। रांची पुलिस ने भाजपा एसटी मोर्चा के रांची ग्रामीण जिला अध्यक्ष जीतराम मुंडा हत्याकांड का खुलासा लगभग कर दिया है। बता दें, रेकी करने वाले के बाद अब मामले में एसआईटी ने उत्तर प्रदेश से शूटर को भी गिरफ्तार कर लिया है। इसके अलावा उस व्यक्ति को भी पकड़ा गया है जिसकी बाइक पर बैठकर शूटर घटनास्थल से भागा था। हालाँकि पूरे कांड का मास्टरमाइंड मनोज मुंडा अब भी पुलिस की गिरफ्त से दूर है। रांची से दरभंगा और बनारस के लिए सीधी फ्लाइट सेवा। रांची से दरभंगा और वाराणसी के लिए काफ़ी संख्या में यात्री उपलब्ध हैं। इन दोनों जगहों के लिए विमान सेवा जल्द शुरू होगी। इसके लिए एयरपोर्ट प्रबंधक से बातचीत हुई है। ये बातें सांसद संजय सेठ ने रविवार को कही। वे बिरसा मुंडा एयरपोर्ट सलाहकार समिति की बैठक में शिरकत करने पहुँचे थे। वहीं बिरसा मुंडा एयरपोर्ट प्रबंधक विनोद शर्मा ने कहा कि सांसद के प्रस्ताव को स्वीकृति के लिए विभाग को पत्र लिखा जाएगा। वहाँ से स्वीकृति मिलते ही इस पर काम शुरू कर दिया जाएगा। झारखंड के सभी शहरों में मुफ्त पानी कनेक्शन। राज्य के सभी शहरों में पानी का मुफ्त कनेक्शन दिया जा रहा है। बता दें, राज्य सरकार इसके साथ निःशुल्क मीटर भी उपलब्ध करा रही है। नगर विकास विभाग ने कहा है कि इसके एवज में स्थानीय निकाय या निकाय द्वारा नियुक्त एजेंसी कोई भी राशि नहीं वसूलेगी। जनवरी 2021 से राज्य में लागू जल नीति के तहत राज्य सरकार शहरों में सभी आय श्रेणी के आवास में निःशुल्क मीटर युक्त वाटर कनेक्शन उपलब्ध करा रही है। हर महीने पाँच किलो लीटर पानी भी मुफ्त दिया जा रहा है। इससे अधिक पानी के उपयोग पर ही शुल्क देय है।
गुलाब तूफान की दस्तक, झारखंड में 29 और 30 को भारी बारिश। राज्य के दक्षिणी तथा मध्य क्षेत्र में 29 और 30 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है। ऐसा बंगाल की खाड़ी में आ रहे तूफान गुलाब की वजह से हो रहा है। गुलाब तूफान का असर उड़ीसा में दिखने लगा है। बता दें, गोपालपुर में तूफान टकराया और बारिश शुरू हो गई है। इसके 29 सितंबर को पश्चिम बंगाल के तटीय इलाके में पहुँचने की उम्मीद है। उसी वक्त यह झारखंड में भी असर दिखाने लगेगा। बता दें, झारखंड के 10 जिलों में इसका असर होगा। शेष जिलों में आंशिक असर पड़ने की उम्मीद है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। झारखंड पर्यटकों के लिए खुशखबरी, खुलेगा बेतला नेशनल पार्क। झारखंड पर्यटकों के लिए खुशखबरी है। बता दें, बेतला नेशनल पार्क सहित पलामू टाइगर रिजर्व के विभिन्न पर्यटन स्थलों पर जाकर सैर सपाटा कर सकेंगे। कोरोना के कम होते असर और वैक्सीनेशन के बाद सरकार के पर्यटन स्थलों को खोलने के आदेश के बावजूद बरसात में वन जीवों के प्रजनन काल को देखते हुए पार्क को नहीं खोला गया था। बता दें, एक बार फिर एक सौ छिहत्तर दिनों बाद एक अक्टूबर से पीटीआर पर्यटन को पूरी तरह से खोल दिया जाएगा। कोडरमा में मालगाड़ी हुई बेपटरी। धनबाद रेल मंडल अंतर्गत ग्रैंड कार्ड सेक्शन स्थित कोडरमा रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म से करीब 200 मीटर दूर पर रेलवे फाटक के समीप सोमवार की सुबह करीब 9 बजे एक मालगाड़ी बेपटरी हो गई। पोल संख्या चौरानवे बाई एक तीन के समीप डाउन लाइन पर अचानक मालगाड़ी की एक बोगी के चार पहिए पटरी से उतर गए। घटना के तुरंत पर इसकी सूचना धनबाद कंट्रोल को दी गई। इसके बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस गोमो जंक्शन को अलर्ट किया गया। यहां से दुर्घटना राहत वाहन कोडरमा के लिए चल चुकी। झारखंड के चार पर्यटन स्थल बनेंगे वाटर एडवेंचर स्पॉट। झारखंड को पर्यटन हब बनाने की तैयारी जोरों से चल रही है। खासकर कोरोना काल के बाद इस दिशा में पर्यटन विभाग जुट गया है। बता दें, कोरोना संक्रमण के बाद पर्यटन केंद्र खुलने के साथ ही कई पर्यटन स्थलों को एडवेंचर टूरिज्म के साथ विकसित करने की तैयारी है। कोरोना के पहले नेतरहाट, कांके डैम, चंडीला डैम और मनसार जोड़ में वाटर एडवेंचर खोलना था, लेकिन जिस एजेंसी का चयन किया गया था वह काम नहीं कर सकी। बता दें, पर्यटन विभाग के जीएम डॉक्टर आलोक प्रसाद बताते हैं कि फिर से इन जगहों के लिए टेंडर निकाला जाएगा। पिछली बार जो टेंडर निकाला गया था उसे रद्द कर दिया गया है। झारखंड में तेरह से पंद्रह वर्ष के पाँच पॉइंट एक प्रतिशत किशोर करते हैं तंबाकू का सेवन। झारखंड में तेरह से पंद्रह वर्ष आयु के पाँच पॉइंट एक प्रतिशत किशोर किसी न किसी रूप में तंबाकू का सेवन करते हैं। हालाँकि पिछले एक दशक में तंबाकू के सेवन में काफ़ी कमी आई है। साथ ही कई राज्यों की तुलना में झारखंड की स्थिति काफ़ी बेहतर हुई है।
बता दें, वैश्विक युवा तंबाकू सर्वेक्षण की रिपोर्ट में यह बात सामने आई है। इस सर्वेक्षण के अनुसार झारखंड तंबाकू के सेवन तेरह से पंद्रह वर्ष में देश भर के सभी राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में बाईसवें स्थान पर है। पीएलएफआई से मुठभेड़ के बाद सर्च ऑपरेशन जारी। पोड़ाहाट जंगल में पीएलएफआई उग्रवादियों से मुठभेड़ के बाद सुरक्षा बलों ने कई हथियार और आपत्तिजनक सामान बरामद किए हैं। सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि यह मुठभेड़ पश्चिमी सिंहभूम जिले के गुदड़ी थाना क्षेत्र के बांदू पंचायत के टेमना गांव में हुई है। मिली जानकारी के अनुसार सोमवार तड़के पीएलएफआई के उग्रवादियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हुई। उग्रवादी सुप्रीमो दिनेश गोप संतोष कंडोलना दस्ते के साथ खूंटी जिले में तैनात सीआरपीएफ चौरानवे और बोकारो बटालियन के साथ मुठभेड़ की सूचना मिलते ही मुख्यालय को भी अलर्ट कर दिया गया है। धन्यवाद।